इस वक्त टिकटॉक सुर्खियों में बना हुआ है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि टिकटॉक इस वक्त पेंडुलम बन चुका है और साथ में जियोपॉलिटिकल मुद्दा बन चुका है अमेरिका में और इंडिया में। बीच में है चाइना। चाइना को सब लोग मिलकर बहिष्कार कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है कि इंडिया में चाइनीज़ ऐप पर बैन लगाया गया। देखा देखी अमेरिका ने भी पहल करी कि वो भी बैन लगाएगा। फर्स्ट ऑफ अगस्त 2020 को डेट मुकर्रर करी गई थी कि जबकि अमेरिका में टिकटॉक बैन हो जाएगा, बट अभी तक का बैन नहीं हुआ क्योंकि ट्रंप साहब को पता है कि 3 नवंबर 2020 को अमेरिका में इलेक्शंस होने वाले हैं और ये बहुत बड़ा वोट बैंक है। आपको जान के हैरानी होगी कि टिकटॉक के यूएस में 12 करोड़ सब्सक्राइबर्स हैं, यानी कि एक बहुत बड़ा वोट बैंक है। और ट्रंप साहब बखूबी जानते हैं कि इतनी आसानी से वो इस वोट बैंक को नहीं छोड़ सकते हैं, नवंबर में इलेक्शंस होने वाले हैं, इसलिए ट्रंप साहब इतनी आसानी से टिकटॉक को बैन नहीं करेंगे। संडे यानी कि 2 अगस्त 2020 को सत्या नडेला जी की मुलाकात हुई ट्रंप साहब के साथ में और उसमें क्लियरली उन्होंने बोला कि वो टिकटॉक को परचेज करने के इच्छुक हैं। यानी कि परचेज करने के बाद क्या होगा कि माइक्रोसॉफ्ट के बाद सारा डेटाबेस आ जाएगा, जो कि अभी बातचीत चल रही है कि चाइना में उनका डेटा सेव होता है। ये होने के बाद यूएस यानी कि अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में जितने भी टिकटॉक के सब्सक्राइबर्स हैं उसको गवर्न करेगा माइक्रोसॉफ्ट कंपनी। ये एक बहुत बड़ी पहल है। और अब सबसे हैरानी वाली बात यह है कि इंडिया वेट कर रहा है कि कब यूएस इस डील को क्लोज करे, उसके बाद इंडिया में भी कुछ मूवमेंट चालू हो। आपको पता होगा 79 क्वेश्चंस के आंसर्स टिकटॉक ने बखूबी इंडिया में दे दिए हैं, उसके बावजूद भी टिकटॉक अभी तक का इंडिया में चालू नहीं हुआ है। मैं आपको एक वीडियो सुनाता हूं, उसके थ्रू आपको क्लियरली पता लगेगा कि अमेरिका चाइना से क्यों नफरत करता है। इस वीडियो को गौर से सुनिएगा, इस वीडियो में क्या ट्रंप साहब बोल रहे हैं उसको गौर से सुनिए, उससे आपको पता लगेगा क्लियरली कि चाइना की और अमेरिका की नफरतें क्यों बढ़ीं। केवल उसका एक ही कारण है, वो है कोरोना वायरस। इस वीडियो को सुनिए, आपको पता लग जाएगा।
Why do you keep calling this the Chinese virus? There are reports of dozens of incidents of bi- bias against Chinese Americans in this country. Your own aide, Secretary Azar, says he does not use this term. He says ethnicity does not cause the virus. Why do you keep using this? A lot of people say it's racist.
Because it comes from China. It's not racist at all. No, not at all. It comes from China. That's why. It comes from China. I want to be accurate.
And no concerns about Chinese Americans in this country.
Yeah, please, John, please.
And to the aides behind you, are you comfortable with this term?
No, I have a great, I have great love uh, for all of the people from our country. But uh, as you know, China tried to say at one point, maybe they stopped now, that it was caused by American soldiers. That can't happen. It's not going to happen. Not as long as I'm president.
Uh, it comes from China.
जैसा कि आप लोगों ने इस वीडियो में सुना कि ट्रंप साहब बोल रहे हैं कि ये कोरोना वायरस नहीं है, ये चाइना वायरस है। इसकी उत्पत्ति चाइना से हुई है, इसीलिए अमेरिका की और चाइना की दूरियाँ बढ़ गई हैं क्योंकि मैक्सिमम केसेस कोरोना वायरस के अमेरिका में रिपोर्ट हुए हैं। साथ में उनको ये भी इतराज़ है क्योंकि चाइना ने इसके ऊपर बोला कि, कि जो कोरोना वायरस है उसकी उत्पत्ति अमेरिकन मिलिट्री फोर्स से हुई है। इस बात से बौखला गए हैं ट्रंप साहब और इसीलिए दूरियाँ बढ़ गई हैं। अब सबसे हैरानी वाली बात है कि ट्रंप साहब टिकटॉक को बैन भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसमें आठ मिलियन यूज़र्स बने हुए हैं। अगर वो बैन करते हैं तो उनका वोट बैंक सफ़र होगा, इसलिए वो बैन नहीं कर सकते हैं। और जैसे ही वो बैन नहीं करेंगे, वो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी इसको परचेज करेगी, उसके रास्ते इंडिया में आने के खुल जाएँगे। तो अब सबसे अहम बात कि 15 सितंबर तक की तारीख मुकर्रर करी गई है, जब तक का सत्या नडेला जो कि सीईओ है माइक्रोसॉफ्ट के, उनको मौका दिया गया है कि 15 सितंबर तक का वो डील को क्लोज कर लें टिकटॉक और बाइट डांस के बीच में, जिसके बाद सारा डेटाबेस सर्वर जो होगा वो लग जाएगा अमेरिका में और उसकी कमान होगी सीईओ मिस्टर सत्या नडेला जी के हाथ में। इसके, इससे क्लियरली पता लगता है कि टिकटॉक एक पेंडुलम बन चुका है, एक जियोपॉलिटिकल मुद्दा बन चुका है और साथ में अगर इंडिया में इसकी वापसी होनी होगी तो 15 सितंबर के बाद ही होगी, उसके पहले नहीं होगी। जितनी भी न्यूज़ आपको मैंने दिखाई ये बिल्कुल प्रूफ के साथ में है। मेरे चैनल के साथ में बने रहिएगा। Thank you so much.